खत्रों के खिलारी सीजन 12 के सेट पर रुबीना दिलाइक हुई जननत जुबैर की बहुत बड़ी फैन आईए जानते हैं कि रुबीना दिलाइक ने जननत की तारीफों में क्या कुछ कहा है और खास तोर पर रुबीना ने किया खुलासा की आगरकार उन्होंने खत्रों के खिलारी सीजन 12 को येस क्यू कहा था यानि शो में आने के लिए उन्होंने एगरी क्यू किया था इसका भी खुलासा हो चुका है चलिए पूरी खबर की जानकारी आपको मैं बताऊंगी इस वीडियो में नवसकार मैं सनक्दा स्वागत करती हूँ आप सभी का हुमारे चैनल पर दे मोस्ट पॉपीलर, मोस्ट ट्रॉंगेस्ट और अमेजिग कॉंटस्टेंट रुबीना दलाइक जिस पर फैंस की नजरेटिकी होती है रुबीना दलाइक जो की इन दिनों सुर्कियों में बनी हुई है खत्रों के खिलारी सीजन 12 को लेकर हाला कि शी हाज आलवेज बीन इन दे लाइम लाइट हमेशा से बिग बॉस को लेकर अपने पॉपीलर टीवी शो शक्ती अस्तित्व को लेकर हर टीवी शो से उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई है बिग बॉस की विनर बन कर उन्होंने जो पॉपीलरिटी गेंड की है इट इस कमेंडिबल लेकिन अब हमें खत्रों के खिलारी सीजन 12 में रुबीना का एक अलग ही एडवेंश्रस अफ़तार देखने को मिल रहा है रीसिन इंटर्व्यू के दौरान जब रुबीना से पूछा गया ये सवाल कि आखिरकार रुबीना दिलाइक ने खत्रों के खिलारी सीजन 12 के लिए ये स्क्यू कहा था जिस पर रुबीना ने दिया जवाब रुबीना दिलाइक का कहना था बेसिकली अबिनाफ शुकला ने कहा था कि ये शो मेरे लिए बहुत अडवेंश्रस और बहुत एंटर्टेनिंग लेकिन मुझे इसमें अभी फिलहाल कोई फन नहीं दिखता तो ऐसे में रुबीना दिलाइक ने किया को लाज़ा कि अबिनाफ शुकला के कहने पर उनके एक्स्पिरेंस जैसा अबिनाफ ने रुबीना के सामने शेर किया उसके बाद रुबीना एक्साइट थी शो पर जाने के लिए और शो में आने के बाद रुबीना का ये कहना है कि इस शो इस नौट अट आल इट ड़संट हाव सो मच और फन जितना कि उन्हें वेल प्रॉब्लम्स और मुश्किलों का सामना करना पड़ता है वैसे रुबीना का कहना है कि it is amazing यानि कि ये बहुत amazing feeling है honestly ये experience करना बहुत ही adventurous experience है and thankfully हम proudly किसी को बता सकते हैं कि we have experienced so many lot of things तो ये बहुत best part है खत्रों के खिलारी का इसके अलावा जब उनके bond के बारे में पूछा किया आखरकार वो किस से सबसे अच्छा bond share करती है सेट पर तो रुबीना ने किया बड़ा खुलासा रुबीना ने बताया कि नशान भर्ट, शिवांगी जोशी, प्रतीक सहच पाल, जननत जुबैर ये सब के काफी close है रुबीना खास तोर पर रुबीना का ये कहना है कि जननत की वो सबसे बड़ी fan है क्योंकि इतने कम age में जननत ने जिस तरीके से strongly हर stunts को perform किया है रुबीना is just impressed रुबीना दिलाइक बहुत बड़ी fan बन चुकी है जननत जुबैर की इतने कम उम्र में इतने सारे stunts को और वो भी इतने confidence के साथ perform करना बहुत बड़ी बात है तो यहाँ पर रुबीना ने किया बड़ा कुलासा रुबीना है जननत की बहुत बड़ी fan क्या कहना चाहेंगे आप इस खबर पर हमें बताएं कमेच करके तमाब updates के रिए बने रहें चानल के साथ